मेरे बाई अगर क्लास तेंथ में आपको 90 प्लस लाना है तो यह पहले बता चुकों को आपको इदर उदर भटकने की कोई जरौत नहीं है मैं आपको पहले किलेटी से बता दिया है कि यह सिब्यसी यह देखो यह कुश्चन देखो आपको अब देखो इसी तरह की के सवाल यह कप पूछा करता था यह पूछा करता था ऐसे सवाल 2011 में 10 में 12 में सेम होता था बस थोड़ा सा वेरेशन चेंज होता था तो इसलिए मैं बताना चाहतो मिर भई यह जो सिब्यसी है ना यह 2015 से सिब्यसी का फेवलेट कोश्चन क्या हो रहा है कैसे हो रहा है और जितने भी बूर्ड अभी है चाहिए उससे बैसी सो एफलेटेट किसी भी स्टेट से हो इस भार अभी आपके पेपर इसी तरह के काएगा कंप्लीट वीडियो में डिसकस करके बता दिए क्या सिब्यसी का डिमांड होता है तो कंप्लीट वीडियो आप लोग देखके बताओं नमस्ते भाईयों तो मेरा आप लोग क्लास 9 की प्रिपरेशन कर रहें तो आप लिए एक बहुत बहुत बहतर पुइंट बता दूं अगर आप लोग इस चक्र में बटकते रहें तो नहीं कि इंपॉर्टन कोईशन क्या होता है प्रीबियस येर मैं 110 पर सक्या रहा हूं खासकर करके मैक्स में जिनके कमजोर मैक्स है इवन वो बच्चा भी बहुत तगड़ा नम्मर ला सकता है तो मैं अभी आपको बता दूंगा कि सिब्यसे जो होता है न मेरे आपके सामने ये 2526 2015 से अभी तक उनके लिए क्या फिवरिट कोईशन रहता है और उन्हीं कोईशन को कैसे रिपीट करकर के करकर के डिजिट चेंज करके आपके सामने परजेंट किया जाता है ये चीज़ आपको किसी ने नहीं बताया होगा 110 परसेंट बता रहो बट अभी आप समझना और का सॉलिशन भी देखना कितना असान है इसी लिए मैंने आपको इसके अंदर में फ्री बैच मैक्स कर दिया है और भाई वन बाई वन करके पार्टन पार्ट टू करके आएगा यह आपके सामने डैमो वीडियो आपस कंप्लीट देखना जो चुची बताऊं आपको वह सबसे पहले देखों यह आपके सिवेसी जो है नहां पर इस कुछीन पूछा है दो हुजार वाइस में आप कुष्छन को देखों नहीं कोदो हो दो हजार ढोगा है सिबैसी हमेशा कुष्छुन्स वही रगता है बट आपको पता नहीं चल तक पिपर कहाँ तरह मैं exactly आपको बता दूँ और complete वीडियो को देखना आप solution के साथ भाई नई copy जरूर बनाना आप लोग तो देखो भाई इस तरह के question आपको technology में मिल जाएगा मैं आपको जितने भी है all chapters चाहे आपके वो चाहे mid term हो चाहे आपको वो final हो mid term already आपको बता चुकों भाई ये 22 ये आपके पास रे भाई सही हो जाएगा ये 22 September से आपका mid term सुरू हो जाएगा और ये almost 9 October तक चलेगा और 19 October को आपको क्या आजएगा result आजएगा तो समझे मिर भाई ये तो point आपके सामने पता चल गया देखो कहानी कैसे होता है जब ये सारी चीजे पता चल गई तो आपको एक point और पता होगा इस तरीकी के questions का solution कैसे होता है मिर भाई आप देखो बहुत easy है मतलब इतना easy कि आप सोच भी नहीं सकते हो देखो मिर भाई कहने मतलब क्या हो गया आपके सामने दिख रहा है कि sin a plus b equals to 1 है cos a minus b equals to root 3 by 2 है जो कि 0 जो है a plus b से छोटा है कहने के मतलब क्या होगा जो answer आएगा वो a b का जो sum है न वो 0 से बड़ा होना चाहिए और 90 से छोटा होना चाहिए और एक condition और भी है आपका a greater than b होना चाहिए फिर खेरा find the angle a and b समझ रहे हो बात को कुछ भी ने भाई हलवा का question देखो मेरे भाई अगला condition आपके सामने ये है कि जो मैं बता रहो मेरे भाई इस तरीके के चीजों को लिखने के लिए आपको सीधा सीधा answer पर जाना है सबसे पहले question उतारो क्या खेरा है ये है आपके sign a plus में b equals to 1 कोई दिक्कत नहीं है भाई अगला है आपके सामने cos a minus b अगला क्या है equals to root 3 by 2 ये बस आपको पता हो चाहिए और कुछ भी नहीं हमें पता करना समझे दोस्त ये point पता चलिया तो मिर भाई आपके सामने एक condition और आ गया अगला क्या एक चीद देखो अगला है आपके सामने देखो ये point है sign a plus b तो हम s को ऐसे रखते है sign a plus में b equals to sign ये देखो ये इसके बराबर है तो sign 1 किसकी value होती 90 की value होती ये आपको बता है और long time तर अपने आपको मजबूत करना चाहता है और math को मजबूत करना चाहता है मेरा एक ही मतलब कि यहाँ पर एक मोटीब है 0 degree 30 degree यहाँ पर 45 यह आपके पास 60 यह हो क्या आपके पास 90 ध्यान सुनना दोस्त एक होता आपके पास sign theta ये होता है cos theta भाई देखो समय कम है इसलिए थोड़ा से speed में लेके चल रहा हूँ sign theta cos theta ये है आपके पास 10 theta sign 0 पर क्या होता है 0 होता है 30 पर ये 1 by 2 होता है यहाँ पर आपके पास 1 by root 2 होता है यहाँ पर आपके पास root 3 by 2 होता है समझे रो बात को यहाँ पर फिर होगा तो आपने एक identity सुनी होगी 10 theta equals 2 होता है sign theta upon में cost theta अगर आप लोग चाहते हो completely हर एक chapter का भाई जो सिभ्यसी का एक power point होता है ना तगड़ा वो चाहिए तो आप लोग बस सभी बच्चों comment चाहिए और इस वीडियो पर जितनी likes और comments होंगे ना भाई उसी हिसाब से में आप लोग सब लिए क्या काम करूँगा जब mid time हो एक final हो टेंशन निलना इसी तरह का साइंस एसस्टी English सब का रामबान है बस एक ही चीची यह likes और comment इस वीडियो maximum to maximum ने दोस्त यह समझे तो sign को क्या करेगा cost divide करेगा यह sign है, cost रिवाइड करेंगे तो zero को one divide के तो क्या होगा यहांपर zero आ जएगा इसको divide के तो क्या हो जगा यह आपके पास 1 रूट 3 आ जगा यह completely कर जाए तो one और root चरूट कर जाए तो यह क्या होंजगा आपके पास infinity simple सब आता है तो sign 90 क्या होb apologise 1 आ गया, sin 90 पर क्या हो गया, 1, उसी तरह से यहां पर cos root 3 by 2 किसका होता है, cos root 3 by 2 क्या होता है, cos cos root 3 by 2 किसका होता है, यह देखो इसका 30 होता है, तो बस हमें यह value पता होना चाहिए था, then हो गया, दूसरा equation हमारे पास यहां पर क्या है, cos, यहां पर cos A minus B equals 2, यह cos अभी आपने समझों, यह पर क्या होता है, यह देखा, root 3 by 2 किसका होता है, यह होता है, आपके पास 30 का, समझे लोगा है, यहां पर पास A minus B equals 2, किता हो गया, 30, यह आपके पास पहला equation है, यह आपके पास दूसरा equation है, बहुत easy method है, बहुत इची भाई, लोगों नो मैस को होवा बना रहा हो भई, यह point समझो, यह point हो गया, आगे देखो, जब यह condition आ जाता है, तो आपको क्या करना है, equation, हमें क्या करना है, substitute कर देना, equation 1 from 2, मतलग कि 1 को 2 से, यहां पर देखो, यहां पर therefore कर दो, यहां पर A plus में B equals to कितना हो गया, 90, वहां पलिया हो हापे, A minus B equals to कितना हो गया, 30, अब देखो भई, हमें पकी पकाई चीज मिलेगे, क्या, यह plus minus concealer हो गया, A और A क्या हो गया, दोस्त, 2A, अब बराबर में इसे भी add करना पड़ेगा, 9, मतलग कि 90 और 30 कितना हो गया, यह देखो, यह हो गया, 120, कहने एक मतलब हो गया, दोस्त, 2A बराबर में कितना हो गया, 120, कार दो 2 से, एक वेल्यू कितना आजएगा, 60 डिगरी, चलो भाई, यह हमारा पास satisfaction आप चुका है, कि एक के वेल्यू कितना आया, 60 डिगरी, डन है, यह किसे भी equation में रख दो, हम मालों इसमें पूट कर देते, किसमें, इसको हम मालों इसमें पूट कर देते, ध्यान सुन कितना दोस्त, एक के वेल्यू कितना है, 60 माइनस में, बी को एज़ेटीज हैने दिया, यह आपके पास 30 आगया, यह बी एज़ेटीज है गया, माइनस में, यह 30 आगया, इसको मैंने उदर छेट भेज दिया, 60 को, सही इस लिखते तो भही, देखो, यहां अरे भाई सी, माइनस में, बी बराबर में, माइनस का कितना, 30, माइनस कितना, 30, माइनस माइनस कैंसी, बी की वेल्यू कितना है दोस्त, यह ओगा, आपके पास 30, अब एक कंडिशन देखो, अब आपके पास यह जो है, आपके पास 30 आया, एक आपके पास 60 आया, यह आया है, चलो देखते यहाँ पर अगला condition देखो, यहाँ पर आप लोग कभी भी कोई गलती ना हो, उसके लिए क्या करना है, आपको इसके equation चेकना है, A greater than B है क्या, अब हाँ पर अब चेक करो, A greater than B है, A greater than B है, एक value कितनी आगी है, एक value is 60, तो यह हमें पता है, 60 जो होता है किसे, 30 से greater होता है, क्या होता है दोस्त, यह 30 जो होता है, A 60 से greater पहला, हमारा पास variable, जो हमारा पहला statement बोल डाता, पक्का done हो गया, अब अगला कह रहा है यहाँ पे, कि यह A plus B का जो sum है ना, वो आपके 90 के बराबर भी होना चाहिए, छोटा होना चाहिए, 60 और यह 60, 30, 90 हो रहा है, मतलब बराबर भी हो रहा है, यह अगर थोड़ा सा उपर चला जाता, तो यह answer गलत होता है, तीन नम्मर में इस तरह के questions आते हैं, तो आपको पता चल गया, सिबसीकर क्या demand होता है, question एक ही होता है, बट वो क्या करता है मेरे बार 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 क्या करता है, यह लोग बदल बदल के दे देता, 10 में, 11 में, बार में, continue पूछा है, बस थोड़ा सा theme अलग है, समझ गए, तो complete वीडियोस में आपको यही पता चलेगा, क्या से क्या है, समझे दोस्तों चलो, इस question को देखते हैं, तो इस question को देखने से आपने इस table को देख लिया होगा, यह table बहुत असान है, बहुत असान है, समझे दोस्तों, अगर इसके बाद prove that वाले चीज़े चाहिए, तो भाई, आप सभी का comment चाहिए, उस comment section में, और like भाई, आप लोग को बहुत important करता है, और भाई, भाई, आप अपने दोस्त त्यार आपको मैं बता दे रहूं, क्या हो रहा है, दोस्त, देखो, यहां करेक 10, क्या करें आपे, 10 हो रहा है, A plus B, यहां पर बराबर में, रूट 3, अब एक चीज़ मैं बताऊं हूँ, आपको इस question में, और पीछे वाले question में, ऐसा क्या करता है, CBC, कि जो भीया वार वार ये question को इस तरह किसे देता है, देखो, सब कुछ सेम मिलेगा, आपको सब कुछ सेम है, सिर्फ और सिर्फ क्या है, यह भाई, जो पिछले सालों में, जो सिब्यसी ने ट्रेंड चला रहा था, जो questions repeated mode पे डालता था, वही आपके 2022 से paper repeat होना शुरू हो गया है, आपको विश्वास न में बनाता और बच्चे टॉपर कैसे लिख क्या आते, उसके अंदर maths लेके आपको पूरी सब्जक्ट में, संस्कृट तक, आईटी तक हैगा उसके अंदर में, बस टॉपर सिर्फ जरूर देखना, यह point हो गया, हमें simple funda एक ही याद रखना है, जो मैंने अभी आपको बता है, दोस्त, कि यह जो 10 है, यह a plus में b, अब भराबर में, root 3 की value क्या होती है, 10 में root 3 की value बताओ, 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 होता है, root 3, root 3, root 3 की value कितना होता है, 60 होता है, कितना होता है, 60, tables मुझेis कितना important है, यह वाई, यहाँ पर table important है, तो यह कितना हो गया, यहाँ पर यह 10 हो गया, 60, done है, फिर उसी तरह के से यह 10 A-B है, यहाँ पर 1 by root 3 किसका होता है, भाई यह ता 1 by root 3 30 का, यह देखो 10 30 का 1 by root 3, समझते जो भाई, एक एक point को miss मत करना, तो यहाँ पर लिख की देंगे, हम यहाँ पर 10 क्या था दोस्त, 30, समझ जा गया, अब कुछ मत करो, यह 10 से 10 कंसी लाट हो गया, क्योंकि एक को मतला होता, दोनों बराबर, चिपका दो भाई, दोनों को, A plus में B, बराबर में कितना हो गया, 60, यह आपके पास पहला equation हो गया, यह कुछ जादा ही हो गया, अगला है यहाँ पर A-B, बराबर में किया होगे दोस, 30 degree, यह आपके पास दूसरा equation हो गया, कोई दिक्कत है का, नहीं कानू दिक्कत नहीं हो गया, देखो बहुत असान है, बहुत इजी तरीके सा आप कर भी सकते हो, रहे मेरे भाई, आप लोग तो सेर सेर नी, तगड़े हो, बस आप लोग कोमेंट करके बताना, कि आप लोग का सबसे पहले, इसकुल किसी स्टेट में, सबसे पहले आप लोग अपना स्टेट कमेंट करना, अम मिट्टम का डिर्ट शीट में आप लोग को बताए गया, प्लीज आप लोग यह ची बताना, तो भाई देखो, equation 1, 2 को हम compare करते है, यह A plus में B, बराबर में कितन हो गया, 90, ठीक है ना, अब देखो, 2A बराबर में, जब यह 90 है, 2A से कट गया, कितना दोस्त, 45 तैम्स में, तो A के वैल्यू कितना आ गए, 45, देखो भाई, यू चुट क्यों मोरा है, अब पीछे वाले question में क्या था, सब कुछ से इन था, 10 questions में, इन्होंने variation गलत कर दिय है, वहाँ पर एक कुछ और value आते हैं, यहाँ पर कुछ और आ रहा है, इसकी value किसी भी डाल दो, इस पर डाल दो, इस पर कोई दिक्कत नहीं है, now, now putting, अपना equation, यह A minus B बराबर में कितना है, दोस्त, यह 30 डिग्री है, एक value कितना आया है, 45 आया, B को ऐसे रहन दो, यह होग 15, but minus minus cancel, तो big value कितना आ गई, फैर 15 डिग्री, तो यह point समझ आ गया क्या, अब मेरे को उम्मीद करता हूँ, आपको सारी चीज़े समझ आ गई होगी, और आपको समझ आ गया होगी, कि जो आज आप YouTube पे इधर उधर भगते रहे, तो आपको भाई, इधर उधर के thumbnail दिखा के कि भाई, यह पूरे नंबर, यह नंबर, वो नंबर दिखाए जाता है, इस चीज़ से भाई, मैं बहुत परिशान हूँ, क्यों भाई, देखो, हम जो originality है, हम भाई, original content दिखाते हैं, तो भी यह हमारे यह सा condition, लेकिन मैं चाहता हूँ, इस वीडियो के बाद, एतनी reach आज है, अपने SSP पे 100 के, इस महने का अंदर में हो जा, और मैं आपको दिखा दूँँ, आप मिटम में, क्यासे आप 110% 90 प्लस करते हो, 80 में से 80 आपके पके डन है, ध्यान रखना इस चीज़ का, समझे, लेकिन मैं आपको चीज़ समझाना चाहता हूँ, कि वह यह किस तरे के से सिब्यसी आपको गुमरा करता है, और किस्ते के स्पास आता है, यह दो कुशन्स आपको समझ आ गया होगा, अगिला पाट चीए, आप सभी का कॉमेंट चीए, और इस वीडियो को मैक्सिमम टू मैक्सिमम लाइक चीए, अगर मेरे आप देख रहे हैं, तो प्लीस लाइक कर उसके साथ साथ में इंस्टाग्राम पर जरूर फोलो करना, ठीक दोस्त, थैंक यू सो मच एंड जैहिएट